सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं 4 मार्च के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में the book of Bihari literature, इस बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा अभय के। तो बिहार के जो उद्योग मंत्री हैं समीर कुमार महासेठ, उन्होंने इस बुक को अभी लॉन्च किया है जिसका नाम है the book of Bihari literature और इसे लिखा है लेखक अभय के ने। ये बुक 2600 वर्षों की अवधि में लिखी गई लघु कथाओं और कविताओं का एक संग्रह है। आपको याद है राखी कपूर का नाम? इनकी एक बुक है नाउ यू ब्रीथ, जिसने गोल्डन बुक अवार्ड 2023 जीता। और Meghnad Desai the poverty of political economy नाम से बुक लिखी। अरविंद मंडलोई की बात करें तो जादूनामा नाम से बुक लिखी थी और ये जो बुक है ये लेखक व गीतकार जावेद अख्तर के ऊपर लिखी गई। अभी सलमान रुश्दी का नाम भी याद रखना, विक्टरी सिटी नाम से बुक लिखी इन्होंने और ये बुक इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं आगे, चलिए फिर बताइए अभी हाल में किसे BS banker of the year 2022 के रूप में चुना गया? तो आंसर होगा शशिधर जगदीशन को। आप जानते हो एचडीएफसी Bank के एमडी सीईओ हैं शशिधर जगदीशन, जिनको अभी business standard banker of the year 2022 के रूप में चुना गया है। यह पुरस्कार उन्हें Bank के मजबूत प्रदर्शन को बनाए रखते हुए प्रौद्योगिकी से संबंधित चुनौतियों के सफल नेविगेशन के लिए दिया गया है। तो इनका नाम याद रखना। बाकी के वेणु, इनका नाम न्यूज में था, फेडरल Bank लिटरेरी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। और कंप्यूटर वैज्ञानिक है हरि बालकृष्णन, इन्होंने 2023 का मार्कोनी पुरस्कार जीता। डॉक्टर महेंद्र मिश्रा की बात करें, अभी बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में अभी वहां के जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से इनको सम्मानित किया और ये सम्मान पाने वाले ये पहले भारतीय भी हैं, तो इंपॉर्टेंट है इनका नाम याद रखना। बढ़ते हैं आगे, चलिए फिर बताइए अभी हाल में किसे सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा रश्मि शुक्ला को। तो अभी आईपीएस अधिकारी रश्मि शुक्ला को सशस्त्र सीमा बल का डायरेक्टर जनरल बनाया गया। तो सशस्त्र सीमा बल ये नेपाल और भूटान सीमा पर हमारी रक्षा करती है। और रश्मि शुक्ला की बात करें तो इस पद पर आने वाली वे दूसरी महिला हैं। वे महाराष्ट्र में महिलाओं की सुरक्षा और बेहतरी के प्रति अपने समर्पण के लिए जानी जाती हैं। उन्हें 2005 में प्रेसिडेंट पुलिस मेडल से भी सम्मानित किया जा चुका है और अभी 2013 में विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार भी उनको मिल चुका है। तो अभी वो सशस्त्र सीमा बल के डायरेक्टर जनरल बन गई हैं, ये पॉइंट आपको याद रखना है। अभी पंकज कुमार सिंह का नाम न्यूज में था, डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बने वो, उनका नाम याद रखना। सीआरपीएफ के अभी डायरेक्टर जनरल कौन है? एस एल थाउसेन है। शीलवर्धन सिंह ये सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल हैं। अगर मैं आपसे मैं आपसे पूछूं आईटीबीपी के कौन है, तो अनीश दयाल सिंह है। भारतीय तट रक्षक बल के 24वें प्रमुख कौन है?
वीरेंद्र सिंह पठानिया हैं। एनडीआरएफ के कौन है? अतुल करवाल हैं। और असम राइफल्स के कौन है? प्रदीप चंद्रन नायर हैं। तो ये रश्मि शुक्ला का नाम याद रखना। अच्छा, शुक्ला जी से एक नाम आपको और याद आएगा, सुष्मिता शुक्ला का नाम। अब ये मेरा आपके लिए होमवर्क प्रश्न भी हो जाएगा। सुष्मिता शुक्ला, ये अभी नया अपॉइंटमेंट है, देखते हैं किस किस को पता है अभी क्या बनी थी, बताओ कमेंट बॉक्स में टाइप करके। हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में एशियाई शतरंज महासंघ ने किसे वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना है? तो आंसर होगा डी गुकेश को। तो भारतीय शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं डी गुकेश, जिनको एशियाई शतरंज महासंघ ने प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया। इनके अलावा अखिल भारतीय शतरंज महासंघ को मोस्ट एक्टिव फेडरेशन का पुरस्कार मिला है। आपको याद है 2022 में पहली बार भारत में चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड हुआ था, कहाँ पे? चेन्नई में। तो उसकी अच्छे से मेजबानी करने के लिए तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन, उनको मैन ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वहीं Koneru Humpy, D Harika, R Vaishali, Tania Sachdev और भक्ति कुलकर्णी की भारतीय महिला टीम को उसमें कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल जीतने के लिए वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला टीम चुना गया। जबकि हमारे ग्रैंड मास्टर आर बी रमेश को वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच और अभिजीत कुंटे इनको महिला कोच ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वैसे एशियाई शतरंज महासंघ का मुख्यालय आपको मिलेगा यूनाइटेड अरब अमीरात में और इसके अध्यक्ष हैं सुल्तान बिन खलीफा अल नहयान। और शतरंज की बात है तो आपको पता है वैसे तो चेस डे हम कब मनाते हैं? 20 जुलाई को मनाते हैं। भारत के पहले ग्रैंड मास्टर आपके हैं विश्वनाथ आनंद और उनके ऑटोबायोग्राफी का नाम है माइंड मास्टर। और 1991-92 में पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इन्हीं को मिला था। वैसे अभी इस पुरस्कार का नाम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया। और अभी Current Affairs का प्रश्न बन जाएगा कि 2022 का ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसे मिला, तो जो हमारे टेबल टेनिस प्लेयर हैं अचंता शरत कमल को। और इसकी पुरस्कार राशि साढ़े सात लाख रुपए से बढ़ा के पच्चीस लाख रुपए कर दी गई है। और वैसे पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन है? एस विजयलक्ष्मी है। और शतरंज को रेगुलेट करने वाली बॉडी है फिडे, जिसका मुख्यालय आपको मिलेगा, मिलेगा लोजेन स्विट्जरलैंड में। और अभी इसके वाइस प्रेसिडेंट बनाए गए थे ये विश्वनाथ आनंद, ये भी ध्यान रखना। अच्छा ये बताओ, भारत में पहली बार चेस एकेडमी ये कहाँ पे खुलेगी? भुवनेश्वर में। और 2023 में जो आपकी फिडे वर्ल्ड चैंपियनशिप है वो कजाकिस्तान की कैपिटल अस्ताना में होगी, ये आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 3 मार्च को। तो वन्य जीवों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 3 मार्च को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे के रूप में मनाया जाता है। पहली बार इस दिन को 2014 में मनाया गया था। और बात करें इस बार की थीम क्या है, पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली के लिए प्रमुख प्रजातियों को फिर से लागू करना। और अगर आपसे पूछे कि वर्ल्ड वाइड फंड का मुख्यालय कहां पर है, तो ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। याद रखना, अफ्रीका के अभी काले गेंडों को बचाने के लिए वर्ल्ड Bank के द्वारा पहला वन्यजीव बॉन्ड जारी किया गया। आपसे पूछा जा सकता है किसके द्वारा जारी किया गया, तो वर्ल्ड Bank के द्वारा। और अभी 1 मार्च को हमने दो डे मनाए थे, एक तो विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस और एक शून्य भेदभाव दिवस यानी कि जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। तो अभी तक ये मार्च के तीन डे हो चुके हैं आपके, इनको याद रखिएगा आप। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी ब्रांड फाइनेंस 2023 रैंकिंग के अनुसार सबसे मजबूत और सबसे मूल्यवान टेलीकॉम ऑपरेटर ब्रांड कौन सा है? तो आंसर होगा स्विसकॉम। तो अभी हाल ही में जारी ब्रांड फाइनेंस 2023 रैंकिंग के अनुसार सबसे मूल्यवान और सबसे मजबूत टेलीकॉम ऑपरेटर ब्रांड बताया गया है स्विसकॉम को। और जैसा कि आप नाम से समझ गए होंगे, ये स्विट्जरलैंड की टेलीकॉम कंपनी है। वहीं दूसरे स्थान पे भारत की टेलीकॉम कंपनी है रिलायंस जियो और तीसरे स्थान पर है यूनाइटेड अरब अमीरात की एतिसलात। तो फर्स्ट और सेकंड का नाम याद रख लो आप, तो फर्स्ट पे स्विसकॉम है और सेकंड नंबर पे है रिलायंस जियो। अच्छा, अभी वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स के बारे में हमने पढ़ा था, उसमें भारत 136 नंबर पे था, टॉप पे फिनलैंड था। और अभी स्विस एयर ट्रैकिंग इंडेक्स के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर बताया गया पाकिस्तान का लाहौर, दूसरे नंबर पे मुंबई था। जबकि अभी फॉर्च्यून पत्रिका की दुनिया की सबसे प्रशंसित कंपनियों की सूची में किस भारतीय कंपनी को शामिल किया गया? टीसीएस को, और उसमें टॉप पे एप्पल था। और अभी फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने वर्ष 2021-22 में विश्व का सबसे दुग्ध उत्पादन देश किसे बताया? भारत को। और भारत में भारत में उत्तर प्रदेश को। अभी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 भी आया था, उसमें भारत चौथे स्थान पे था, तो टॉप पे अमेरिका था। तो ये पॉइंट्स भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग का नया अध्यक्ष चुना गया? तो आंसर होगा जिष्णु बरुआ को। तो अभी जिष्णु बरुआ को केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग यानी कि सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन का नया अध्यक्ष बनाया गया है। तो इनका नाम याद रखना। बाकी अभी यूट्यूब के नए सीईओ कौन बने? नील मोहन। अभी प्रवीण शर्मा की बात करें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के निदेशक बने। और शांति कुमारी तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है ये। तो ये नाम भी न्यूज में थे, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में वियतनाम के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो आंसर होगा वो वान थुओंग। तो अभी वियतनाम की संसद ने वियतनाम के कम्युनिस्ट पार्टी के पोलित ब्यूरो के सदस्य वो वान थुओंग को 2026 तक चलने वाले कार्यकाल के लिए वियतनाम के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना है। और ये किनकी जगह लेंगे? जुयेन जुआन फुक, जिन्होंने अभी इस्तीफा दे दिया था। देखो आप जानते हो वियतनाम की कैपिटल क्या है? हनोई है। करेंसी है वियतनामी डोंग और प्रधानमंत्री हैं फाम मिन चिन। वैसे भारत और वियतनाम के बीच में कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज होती है?
विनबैक्स नाम की एक्सरसाइज होती है। आपको याद है अभी वियतनाम ने दुनिया का सबसे लंबा कांच का पुल बनाया था जिसका नाम है व्हाइट ड्रैगन, जिसकी लंबाई है 632 मीटर। बाकी हमने पढ़ा था अभी नाइजीरिया के भी प्रेसिडेंट बने हैं जिनका नाम है बोला टिनुबू। फिजी के नए प्रधानमंत्री बने सितविनिस राबुका और डेनमार्क के प्रधानमंत्री बने थे मेटे फ्रेडरिक्सन। तो ये नाम भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अंतरराष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया? तो आंसर होगा भोपाल में। तो अभी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मध्य प्रदेश के भोपाल में सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन किया है और इस सम्मेलन की थीम है नए युग के लिए पूर्वी मानवतावाद। और इस सम्मेलन का आयोजन करने का उद्देश्य है धर्म धम्म परंपराओं के धार्मिक, राजनीतिक और विचारशील नेताओं को एक साथ लाना, ताकि उभरती हुई नई विश्व व्यवस्था के लिए एक दार्शनिक रूपरेखा तैयार की जा सके। इसमें 15 देशों के 350 से ज्यादा विद्वानों ने हिस्सा लिया। और इसी तरह से आपसे अगर मैं पूछूं, अभी उत्तर प्रदेश वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था? लखनऊ में हुआ था। अभी फरवरी में ही 22वां विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? नई दिल्ली में। अभी ग्लोबल टेक समिट का आयोजन हुआ विशाखापत्तनम में। अभी ग्लोबल बिजनेस समिट का आयोजन हुआ नई दिल्ली में। और पहला भारत स्टेक डेवलपर सम्मेलन का आयोजन हुआ नई दिल्ली में। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन व्यापार मेला फितूर 2023, इसका आयोजन हुआ मैड्रिड स्पेन में। और भोपाल से आपको याद रखना है, अभी आठवां इंडियन इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का भी आयोजन हुआ था अभी जनवरी में, भोपाल में ही हुआ था। ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में नागालैंड की पहली महिला विधायक कौन बनी है? तो आंसर होगा हेकानी जखालू। तो राष्ट्रवादी डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी की हेकानी जखालू ये नागालैंड विधानसभा के लिए चुनी जाने वाली पहली महिला विधायक बनी है। मतलब राज्य की तेरह राज्य विधानसभा सीटों में आज तक कोई महिला विधायक नहीं चुनी गई और अब ये बन गई है। और यही नहीं, इनके अलावा एक और महिला है जिनका नाम है सलहोनु ओनु क्रूज। तो ये दोनों नागालैंड की पहली महिला या पहली बार महिला विधायक बनी है। बाकी देखो नागालैंड की बात करें तो इसकी कैपिटल होती है कोहिमा। मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो हैं और अभी नए गवर्नर बन गए ला गणेशन। और अभी हमने पढ़ा था नागालैंड के सेथरिचम संगतम ये एक व्यक्ति हैं जिनको ग्रामीण विकास में योगदान के लिए पहले रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और अभी नागालैंड के कोहिमा में तीसरा वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल भी मनाया गया। चलो यूं बताओ, किस राज्य की विधानसभा राज्य की पहली पेपरलेस विधानसभा बनी थी? तो आंसर होगा नागालैंड। और कोन्याक ये नागालैंड की सबसे बड़ी जनजाति है। अच्छा, हम अगर बात करें कि अभी फेडरल रिजर्व Bank की पहली उपाध्यक्ष कौन बनी थी, तो आंसर होगा सुष्मिता शुक्ला। और शुक्ला से ही याद रखना रश्मि शुक्ला यह भी सशस्त्र सीमा बल की नई डायरेक्टर जनरल बनी है।
बाकी याद रखना, ये जो नताशा है ये भारतीय अमेरिकी छात्रा हैं जो दूसरी बार विश्व की सबसे प्रतिभाशाली छात्रा बनी। और सुरभि जखमोला की बात करेंगे तो विदेशी परियोजना पर तैनात होने वाली बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला अधिकारी बनी है ये। किस देश में? भूटान में। और किस प्रोजेक्ट के तहत? तो प्रोजेक्ट दंतक के तहत। अब हम कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न पूछ रहे हैं, विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस कब मनाया गया? एक मार्च आंसर होगा। अगला प्रश्न है, किस देश को गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया? तो भारत आंसर होगा। फिर अगला प्रश्न है, कौन सा देश गुजरात के गिफ्ट सिटी में अपना कैंपस स्थापित करेगा? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की दो यूनिवर्सिटी हैं, डिकन यूनिवर्सिटी और वोलोंगोंग यूनिवर्सिटी। और अगला प्रश्न है कि अभी बाजरे उत्सव का आयोजन कहां पे किया गया? बिहार में। फिर बताइए, एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस इसको किस शहर में शुरू किया गया? तो आंसर होगा श्रीनगर में। अगला प्रश्न है, ए एम अहमदी का निधन हो गया, वे क्या थे? मुख्य न्यायाधीश, हमारे पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे। फिर बताइए, गुजरात के डीजीपी ये कौन बने? विकास सहाय। अभी वुमेन प्रीमियर लीग के लिए दिल्ली कैपिटल्स ने किसे अपना कप्तान बनाया? मैग लेनिंग को। ये ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज हैं। फिर बताइए, 1 मार्च 2023 को नागरिक लेखा सेवा का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? फोर्टी सेवेंथ। और NTPC ने किस राज्य में भारत का पहला एयर कूल्ड कंडेंसर चालू किया? तो आंसर होगा झारखंड। अच्छा, अब आपको पता है हम 2022 के top 10 इंपॉर्टेंट Current Affairs का रिवीजन करते हैं और उसके बाद आपका टेस्ट लिया जाता है, जिसमें हम अभी हाल ही में हुए एग्जाम में पूछे गए 5 STATIC और 5 साइंस के प्रश्न को कवर करते हैं। लेकिन आज मेरे पास टाइम की कमी है और आज मैं आपके क्वेश्चन भी सेलेक्ट नहीं कर पाया, मतलब नए क्वेश्चंस की मेरे पास पीपीटी तैयार नहीं है। आपका सेशन यही एंड होता है। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था, तीसरे ASEAN Bharat grass root innovation forum 2022 में भारत के किस इनोवेटर को प्रथम पुरस्कार मिला? तो आंसर होगा शालिनी कुमारी को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और हाँ, 3 मार्च के daily current affairs क्विज के रिजल्ट भी हमारे पास आ चुके हैं, जिसमें टॉप 5 स्टूडेंट्स की बात करें तो टॉप किया है वसुमती डांगरे ने, कॉन्ग्रेचुलेशन वसुमती। उसके बाद कर्मी है, ईश्वर है, सुधीर है और सोनू है। आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। और क्विज आप सभी लोग लगाएं। क्विज कहाँ मिलेगी आपकी CRACK EXAM Application में, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहीं पे इनकी PDF भी आपको मिल जाएगी। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और शेयर जरूर करना। Thank you.